मेरे प्यारे छात्रों, मेरे अध्ययन प्रेमी छात्रों, आज हम कक्षा छठी के हिंदी विषय के दूसरे इकाई का जो पाठ है, बैंक, यानी कि उपयोग हमारे, इसमें हमने पिछले वीडियो में हमने डाकघर की जानकारी ली थी और इस वीडियो में हम बैंक की जानकारी लेने वाले हैं। तो बैंक की जानकारी का ये वीडियो आप देख रहे हो। अगर आपने डाकघर की जानकारी का वीडियो नहीं देखा है तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैंने इस वीडियो की लिंक दे रखी है। डाकघर इस वीडियो की लिंक मैंने दी हुई है। तो आपसे अनुरोध है, नम्र निवेदन है कि आप डाकघर का जो वीडियो मैंने बनाया है वह वीडियो डिस्क्रिप्शन बॉक्स के लिंक को टच करके आप वह वीडियो देखें। आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें, वीडियो को पूरी तरह देखें, लाइक करें, शेयर करें और कमेंट ज़रूर करें ताकि आपके पूछे गए सवालों का जवाब मैं दे सकूं। तो मेरे प्यारे छात्रों, अब हम हम आगे बढ़ने वाले हैं। बैंक, आपने बैंक को देखा होगा, आप बैंक में गए होंगे, बैंक के व्यवहार आपने देखे होंगे, लेकिन अभी तक आपने बैंक के व्यवहार किए नहीं होंगे। तो आपके भविष्य में, आपके जीवन के भविष्य में आप बैंक में जाकर व्यवहार करने वाले हो, आप बैंक में जाकर लेन देन करने वाले हो, तो बैंक की जानकारी, बैंक का ज्ञान आपको होना ज़रूरी है मेरे प्यारे छात्रों। इसलिए ये सचित्र पाठ आपके लिए यहाँ पर दिया हुआ है। हिंदी विषय के दूसरी इकाई का यह पाठ हम देखने वाले हैं। अब यहाँ पर बैंक में जो अलग-अलग महत्वपूर्ण भूमिकाएं निभाते हैं, ऐसे व्यक्तित्व दिए हुए हैं। और यहाँ पर जो जनता है, कोई बुजुर्ग है, कोई आदमी है, कोई बच्चे हैं, वो आए हुए हैं। तो अब हम देखने वाले हैं कि बैंक में अलग-अलग महत्वपूर्ण भूमिकाएं निभाने वाले व्यक्तियों के बारे में, उनके पद के बारे में और वो पद का कार्य कौन सा है वो भी हम देखने वाले हैं। तो बच्चों, यहाँ पर पूछताछ जो है, यहाँ पर लिखा हुआ है पूछताछ। देखिए, हम जब बैंक में जाते हैं तो जाते समय मेज, एक कुर्सी और उस कुर्सी पर एक व्यक्ति बैठा हुआ होता है। तो वो इंक्वायरी अगर हम करते हैं, पूछताछ अगर करते हैं, तो वो हमें सब जानकारी देता है। जैसे कि बचत खाता खोलने के लिए क्या चाहिए, करंट अकाउंट यानी चालू खाता खोलने के लिए क्या चाहिए, कौन-कौन से कागजात वहाँ पर हमें ज़रूरी है, इन सभी बातों की जानकारी और आ, कौन से प्रकार के डिपॉजिट पर किस प्रकार का इंटरेस्ट यानी सूद हमें मिलने वाला है, ये सभी प्रकार की जानकारी जो है यह पूछताछ जब हम करते हैं तो यह व्यक्ति हमें देता है। तो इसलिए अगर हमें बँक के बारे में पता नहीं है तो सबसे पहले इस व्यक्ति को मिलना ज़रूरी है। तो हमें सभी जानकारी वह व्यक्ति से हमें प्राप्त होती है। देखिए, बँक में पैसा रखा जाता है और बँक में रखा हुआ पैसा लोगों के मेहनत द्वारा प्राप्त किया जाता है, इसलिए ये पैसा बहुत महत्वपूर्ण होता है और हमारे देश की संपत्ति होती है यह। तो इसका, इसकी रक्षा करना भी बहुत ज़रूरी है। तो यहाँ पर यह सुरक्षा रक्षक यहाँ पर हमें दिख रहा है। ये सुरक्षा रक्षक के हाथ में बहुत लंबी बंदूक है। अगर कोई डाका डालने के लिए डकैत या डाका डालने वाले या फिर चोरी करने वाले कोई आते हैं तो उन चोरों को पकड़ने के लिए या फिर बँक के पैसों की रक्षा करने के लिए ये सुरक्षा रक्षक यहाँ पर नियुक्त किया हुआ है मेरे प्यारे छात्रों। अब हम आगे जाने वाले हैं। देखिए, बचत खाता यहाँ पर लिखा हुआ है। बचत खाता खोलने के लिए या फिर बचत खाते के संबंधी जानकारी के लिए, बचत खाते से संबंधित सभी प्रकार के व्यवहार के लिए इस महिला की यहाँ पर नियुक्ति की हुई है। तो बचत खाता और खुला खाता, चालू खाते में क्या फ़र्क होता है, ये भी आपको मैं संक्षिप्त में बताता हूँ। बचत खाता और चालू खाता, बचत खाते के अपने कुछ नियम होते हैं। बचत खाते में जब हम लेन देन करते हैं तो वो लेन देन हर रोज़ नहीं होती। चालू खाते में की लेन देन हर रोज़ होती है। और बचत खाता जो है, हम बचत करके जो पैसा हमारे कमाई में से कुछ पैसे हम बचाते हैं और वो बचत करते हैं हम, तो ये बचत खाते में डालते हैं। लेकिन जो चालू खाता होता है, बड़े-बड़े व्यापारियों द्वारा लाखों करोड़ों का वहाँ पर व्यवहार होता है, तो वो चालू खाता उनके लिए ज़रूरी होता है, क्योंकि वो आज अगर कुछ करोड़ों रुपए का व्यवहार करते हैं और हफ्ते भर में अगर कुछ व्यवहार और करते हैं, तो यह व्यवहारों के लिए चालू खाता वो खोलते हैं और उनको यह सुझाव दिया जाता है चालू खाता खोलने का। और अब हम दूसरे व्यक्ति के बारे में, पद के बारे में जानेंगे। कैशियर, यहाँ पर कैशियर है। देखिए कैशियर क्या करते हैं, कैशियर पैसे ग्राहक द्वारा पैसे प्राप्त करते हैं या फिर ग्राहकों को पैसे देते हैं। जिनको पैसे जमा करने हैं वो ग्राहक वहाँ पर कैशियर के पास पैसे जमा करते हैं, या फिर जिनको पैसे लेने हैं वो कैशियर द्वारा पैसे लेते हैं। ये तो वह ये कैशियर है, यहाँ पर हमें दिख रहे हैं। यहाँ पर मैनेजर दिया हुआ है। देखिए मैनेजर है यहाँ पर। मैनेजर बँक का जो होता है वो प्रमुख व्यवस्थापक होता है। मैनेजर क्या होता है, बँक का व्यवस्थापक होता है। सभी प्रकार के खातों का जो प्रमुख होता है, सभी प्रकार के खातों का प्रमुख मैनेजर होता है और मैनेजर बँक का प्रमुख होता है, प्रमुख व्यवस्थापक होता है। तो ये हमें आ, समझना चाहिए।
जब कोई निर्णय ये नहीं ले सकते तब ये मैनेजर के पास जाते हैं और मैनेजर निर्णय लेता है और सभी महत्वपूर्ण कागजात जो होते हैं उस पर जो है बैंक मैनेजर की जो बैंक मैनेजर की वहाँ पर क्या होती है, स्वाक्षरी होती है, उसके हस्ताक्षर होते हैं मेरे प्यारे छात्रों। और यहाँ पर हमें दिख रहा है कि एक व्यक्ति इस बैंक मैनेजर से क्या कर रहा है, चर्चा कर रहा है। और यहाँ पर एटीएम भी दिया हुआ है। देखिए एटीएम हमारे जीवन में आज महत्वपूर्ण भूमिका निभा रहा है। आज उसका महत्व अद्वितीय हो चुका है, क्योंकि जब भी कभी हमें पैसे की ज़रूरत होती है तब हम बैंक में नहीं जाते। रात में अगर पैसों की ज़रूरत हुई तो बैंक में हम जाते हैं क्या? नहीं जाते। तो हम एटीएम में जाते हैं और एटीएम में जाने के बाद हम पैसे निकालते हैं। तो एक बैंक में दो प्रकार के एटीएम होते हैं, एक विड्रॉल एटीएम होता है और एक डिपॉजिट एटीएम होता है। तो डिपॉजिट मशीन और विड्रॉल मशीन ऐसी दो प्रकार के मशीन वहाँ पर होते हैं। और यहाँ पर देखिए, ये जो वृद्ध व्यक्ति है, एक इन्होंने यहाँ पर एक रिसिप्ट ली है और उस रिसिप्ट को लिखने वाले हैं। तो यहाँ पर रिसिप्ट बॉक्स भी होता है। तो विड्रॉल स्लिप होती है या फिर डिपॉजिट स्लिप होती है। अभी विड्रॉल स्लिप क्या होती है? विड्रॉल स्लिप का मतलब होता है पैसे निकालने के लिए भरी जाने वाली स्लिप, और डिपॉजिट स्लिप का मतलब होता है, डिपॉजिट स्लिप का मतलब होता है पैसे भरे जाने, पैसे भरने के लिए जो भी स्लिप भरी जाती है उसको डिपॉजिट स्लिप कहते हैं मेरे प्यारे छात्रों। और यहाँ पर सूचना फलक है, यहाँ पर अलग-अलग प्रकार की सूचनाएँ लिखी होती है। और ये जो दिख रहा है आपको, ये क्या है? ये अगर बैंक में आग लग जाती है तो उस आग पर काबू पाने के लिए यह बहुत ज़रूरी है। इसके, इस, इसका महत्वपूर्ण योगदान है। अगर बैंक में आग लगती है तब उस आग को बुझाने के लिए सबसे पहले इसका उपयोग किया जाता है। डिज़ास्टर मैनेजमेंट डिपार्टमेंट द्वारा ये दिया जाता है, या फिर डिज़ास्टर मैनेजमेंट यानी कि आपत्ति व्यवस्थापन जो होता है उसमें इसका महत्वपूर्ण योगदान होता है। यहाँ पर गमला भी दिख रहा है हमें, एक छोटा सा पौधा दिख रहा है, ये गमला दिख रहा है। अब हमने सब प्रकार की जानकारी ली है। देखिए यहाँ पर इस छात्र का या फिर इस, हाँ, इस छात्र का व्यवहार पूरा हुआ है और वो जा रहा है। और आज के ज़माना, आज का ज़माना कंप्यूटर का ज़माना है मेरे प्यारे छात्रों। तो आज के पूरे व्यवहार कंप्यूटर द्वारा होते हैं। देखो आज के जो व्यवहार है वो कंप्यूटर द्वारा हो रहे हैं, इसलिए आप कंप्यूटर सीखो। कंप्यूटर अगर आप सीखोगे तो आपको भी अच्छी नौकरी मिल सकती है बैंक में या फिर कहीं और। हर क्षेत्र में आज कंप्यूटर का महत्व बढ़ चुका है मेरे प्यारे छात्रों। तो मैं आपसे विनती करता हूँ कि वीडियो पूरा देखें और आपको ये वीडियो अच्छी तरह से समझ में आया होगा, ऐसा मेरा पूरा विश्वास है। अगर आपने अभी भी मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो मैं आपसे विनती करता हूँ, नम्र निवेदन करता हूँ कि आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। बहुत बहुत धन्यवाद। आपने इस वीडियो को पूरा देखा, इस उस वजह से आपका धन्यवाद। बैंक की जानकारी हमने इस पार्ट में, इस वीडियो में ली है, तो thank you so much.